हिंदी सिनेमा में तक्रिबन 6 दशकों तक दर्शकों पर अपने हुनर, अदाकारी और रुमानियत का जाजु बिखेरनवाले सदाबार अबिनिता देवानन का जनम 26 सितंबर 1923 को पंजाब के गुरुदासपुर में एक मध्यमर्गय परिवार में हुआ था। देवानन का असली नाम धर्मदेव किशोरिमल आनन था। उन्होंने अंग्रेजी साइट्य में अपनी सनातक की शिक्षा 1942 में लाहोर में पूरी की थी। तीन दिसंबर वो तारिख है जिस दिन देवानन साब ने इस पुरे दुनिया को अलवीदा कहा था। इस दुनिया से विदा लिये उन्हें 11 सर हो गए लेकिन आज भी वो हर एक सिने प्रेमी के दिल में बसते हैं। आईए देवानन साब के जीवन से चुड़े कुछ पहलों से रूबरो होते हैं। कहते हैं जब देवानन साब मुंबई आये थे उनकी जेब में सिर्फ 30 रुपे थे। इसके बाद उन्होंने अपनी महनत और काम के प्रतिनिश्टा से इन 30 रुपे को लाखों में बदल दि लेकिन असफल रहने के बाद उनके पीता ने उन्हें अपनी ऑफिस में क्लरक के काम पर रख दिया। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मन्सुर था। और देवानन बाइस की उमर में मुंबई आ गए। वहाँ से उनका सफर कुछ ऐसा शुरू हुआ कि वो एक मिसाल बन गए। बता दे कि देव साब की हिट फिल्म काला पानी में उन्हें काले रंग का कोट पहनने से रोका गया था। क्योंकि काले रंग के कोट में वे इतने हैंसम लगते थे कि यह डर था कि कही लड़किया उन्हें देखकर चस से कुजना जाए। करियर शुरू करने के दो साल बाद फिल्म विद्या की शुटिंग के दोरान उन्हें सुरिया से प्यार हुआ। फिल्म के गाने किनारे किनारे चले जाएंगे में दोनों नाव पर सवार रहते हैं और नाव डूब जाती है। हिरो की तरह देवानन सुरिया को बचाते हैं और उसी वग उन्हें सुरिया से शा के खिलाफ थी हालात कुछ ऐसे बने कि देवानन और सुरय की राहे जुदा हो गई लेकिन दिल्चस बात यह है कि उसके बाद सुरय ने कभी किसी और से रिष्टा ही नहीं जोड़ा और वो ताउम्र कुवारी रही बता दे कि देवानन ने जो पहली गाड़ी ली थी उसका न कलपनाकार्तिक आ गई दरसल गुरुदत की पहली फिल्म बाजी में देवानन और कलपनाकार्तिक की जोड़ी को लोगों ने खुब पसंद किया इसके बाद दोनों ने कई फिल्में साथ की जैसे आंधिया टेक्सी ड्रावर नो दो ग्यारा इसी दवरान दोनों के बीच प गुबध मुकरजी की फिल्म जंगली और नासीर उसन की फिल्म तिसरी मंजिल के लिए पहली पसंद देवानन साभी थे लेकिन निर्माताओं के साथ मदबत की वज़ा से उन्होंने दोनों फिल्में करने से मना कर दिया शम्मी कपूर को एक मुका मिला और वे बन गए याह स्टार देवानन एक ऐसा भी निता है जिन्होंने बीग बी को छोड़कर हर बड़े स्टार के साथ काम किया है अमिता बच चंजी जंजीर फिल्म के स्टार बने उसके पहले देवानन को एप्रोच किया गया था जून 1975 में ततकालिन प्रदान मंत्री इंद्रा गांजी ने जब देश में आपतकल लगाने का एइलान किया तो देवानन ने फिल्म जगत के अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलके उसका पूरजोर विरोद किया था बाद में आपतकल खतम हुआ और देश में चुनाओं की घोशना की गई तो उन्होंने अपने प्रशन सोके के साथ जं प्रशनितिक रूप से सक्रिय न रहे हो लेकिन समय समय पर विबिन राजनितिक मतलों पर अपनी बेबा क्राए रखते रहे देव साब की फिल्म हरे राम हरे कुछन में उनकी बहन का रोल करने के लिए कोई अभिनेत्री तैयार नहीं थी नहीं नहीं लड़कियों के स्क्रि कर रहे थे कि जिनत ने उनके हैंडबैक से सिगरेट निकल कर दी उनकी यह अदा देव साब को भाग गई और उन्होंने जिनत को अपनी फिल्म के लिए साइन कर दिया सभी जानते है कि मौमद रफी साब ने देव साब की बहुत सारी फिल्मों में उनके सदावार गीतों को अपने आवाज दी हुई है यह जानकारी बहुत कम लोगों को होगी कि देवानन ने भी रफी के लिए गाना गया है इन दोनों ने वर्च 1966 में बनी हुई फिल्म प्यार महबत में साथ-साथ गाना गया है देवानन ने एक बार 31 जुलाई को रफी की पुर्णे जिती पर आ में जो हुर्रे है वो मेरी आवाज है मैंने बस उतना ही गाना गया है चार बार फिल्म फेक पुरसकार जीच चुके देवानन को भारतिय सिनेमा में उल्लेक निये योगदान देने के लिए वर्च 2001 में भारत सरकार्ने प्रतिष्टित पद्मबुशन सम्मान से नवाजा ग गया था तीन दिसंबर 2011 को देव साब का लंदन में दिल का दवरा पढ़ने से निदन हुआ था अपने अंतिम समय तक वो लगातर सक्रिय रहे और उन्हें मिडिया ने एवर्गिन स्टार कहा तो दोस्तों देवानन साब के बारे में यह जानकर आपको कैसी लगी हमें तो चैनल को सब्सक्राब करना ना भूलिए बेल आइकोन में क्लिक कीजिए ताकि हमारे नए वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुचे वीडियो आखरी तक देखने के लिए धन्यवाद